श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। अगर हम बात करें pandit pradeep mishra ji की तो पूरे देश पूरी दुनिया के श्रद्धालु सिर्फ शिवरात्रि नहीं बल्कि 365 दिन और चौबीसों घंटे उनको सुनना चाहते हैं, उनसे जानना चाहते हैं भगवान शिव की आराधना कैसे की जाए। और जब पर्व महाशिवरात्रि का हो तो निश्चित रूप से श्रद्धालु जो है ज़्यादा उत्सुक होते हैं। और हमारी कोशिश यही है कि देश के कोने-कोने तक के उनकी बात पहुंचाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आने में सक्षम नहीं है। तो सबसे पहले प्रणाम पंडित जी। और हमारी कोशिश है पंडित जी की जो पूरे देश भर के श्रद्धालु हैं जो आ नहीं पाते हैं, खास तौर पे हमको बहुत देखा जाता है छत्तीसगढ़ में, उत्तराखंड में, तो वहां के श्रद्धालु जानना चाहते हैं कि महाशिवरात्रि का जो पावन पर्व है उसका पूजन कैसे किया जाए।
सभी श्रोता भाई बहनों को हर हर महादेव। शिवरात्रि 2024 का ये पवित्र उत्सव 8 तारीख को शिवरात्रि की पूजन का उत्सव रहेगा। भगवान शंकर की चार पहर की पूजन होती है। आप यदि चार पहर पूजन नहीं कर सकते तो कम से कम एक पहर भगवान शंकर के मंदिर में जाकर या अपने घर में जो शिवालय हो, ना हो तो पार्थिव शिव, शिवलिंग का निर्माण कर कर उसका पूजन अर्चना करें और जल अवश्य समर्पित करें, बेलपत्र अवश्य समर्पित करें और बाबा से अपने हृदय की बात अवश्य कहें। शिवरात्रि वैसे तो पूजन में मूलतः यह कहा गया है कि भगवान के मूल मंत्रों का जाप करें। पंचाक्षर मंत्र है नमः शिवाय, षडाक्षर मंत्र है ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप आप कर सकते हैं।
दूसरा एक बहुत महत्वपूर्ण अगर हम बात करें तो कुबेरेश्वर धाम, इसके संदर्भ में हम बात करते हैं। हम आपको दर्शन भी कराएंगे तमाम क्षेत्रों के, लेकिन इस क्षेत्र का जो महत्व है, क्योंकि इस क्षेत्र पे पहले से ही भगवान शिव के अस्तित्व की बहुत सारी बातें रही हैं, क्यों इस जगह को आपने चुना?
देखिए, कंकर शंकर की मूल भूमि है कुबेरेश्वर धाम। यहाँ 12 ज्योतिर्लिंग का मध्य बिंदु आता है। आप कहीं पर भी खड़े होकर गूगल पर सर्च करेंगे तो यहाँ से अगर आप किलोमीटर नापेंगे तो काशी का हो, चाहे ओमकारेश्वर हो, सोमनाथ हो, नागेश्वर हो, 12 ज्योतिर्लिंग का अगर आप यहाँ से नापेंगे तो उसका एक पॉइंट बढ़ा हुआ आएगा। जैसे 101 है, या मतलब 2 पर नहीं आएगा, 3 पर नहीं आएगा, 4 पर नहीं आएगा, 101 पर ही आएगा, या जो भी आना है पर तो पीछे एक उसकी जरूर आएगा। तो ऐसा पवित्र भूमि कुबेरेश्वर धाम की है, जहां पर बीच मध्य में भगवान कुबेर भंडारी बैठे हैं। यहाँ का कंकर मूल होता है। यहाँ के लोग कंकर की पूजन करते हैं और रुद्राक्ष के लिए यहाँ आते हैं, जिस रुद्राक्ष से लोगों के मन की कामना भी पूर्ण होती है और रोग मुक्ति भी होती है।
रुद्राक्ष के संदर्भ में जानते हैं सबसे पहले रुद्राक्ष का महत्व, फिर रुद्राक्ष महोत्सव का। रुद्राक्ष जो होता है ये पूरे देश में शिव भक्तों की आस्था का बहुत महत्वपूर्ण है, क्या विशेषता इसकी होती है?
देखिए, रुद्राक्ष भगवान शंकर के नेत्र बिंदु से प्रकट हुआ है। एक तरह से माना जाए तो उनका पुत्र ही है रुद्राक्ष। और रुद्राक्ष जो भगवान शंकर के नेत्र बिंदु से वो प्रकट हुआ है, वो भगवान शिव स्वयं कहते हैं विदेश्वर संहिता के अंतर्गत, शिव महापुराण के अंतर्गत, कि इस रुद्राक्ष को जो धारण करता है, भगवान शंकर कहते हैं उसकी रक्षा में स्वयं कवच बनकर करता हूं। तो माता पार्वती जी में, अर्थात हमारे शास्त्र कहता है स्त्री और पुरुष, बच्चा हो बड़ा हो, सब रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं।
रुद्राक्ष महोत्सव होता है कुबेरेश्वर धाम में और ये एक हमने देखा है आस्था का समंदर यहाँ पर नजर आता है। ये जो रुद्राक्ष महोत्सव है, ये इस बार आपने किस तरह का इसका पूरा कार्यक्रम रखा है, किस तरह की व्यवस्थाएं रखी हैं?
देखिए, रुद्राक्ष महोत्सव प्रतिवर्ष यहाँ होता आया है और वही क्रम में इस वर्ष भी है। 2024 का 7 मार्च से 13 मार्च तक चलेगा, जिसके अंतर्गत भगवान शंकर का जो रुद्राक्ष है, एक मुखी से 21 मुखी तक रुद्राक्ष यहाँ रखे जाते हैं, उसका अभिषेक पूजन होता है और वही रुद्राक्ष बाद में वितरण किए जाएंगे। 1 बजे से 4 बजे तक कथा चलेगी, शाम को सांस्कृतिक आयोजन, धार्मिक आयोजन, ये सब चलेंगे उसके अंतर्गत।
शिव महापुराण भी जो है खुद pandit pradeep mishra ji के श्रीमुख से आप यहाँ पर सुन सकते हैं, वो भी एक बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम है और वो भी ऐसे मुख से, तो कहीं ना कहीं इस अमृत महोत्सव का एक बड़ा जो है पार्ट वो भी है। सर
देखिए, ये तो भक्तों का प्रेम है, शिव भक्तों का, जो बाबा के इस पवित्र धाम पर पहुंचते हैं और शिव कथा को सुनकर अपने जीवन को सार्थक बनाते हैं। पर इतना जरूर कहूंगा कि शिवरात्रि का जो पावन अवसर होता है, इस पावन अवसर पर रुद्राक्ष का जो यहाँ पूजन होता है, ये इतिहास में रचा गया है। मतलब हमारे मध्य प्रदेश का गौरव है रुद्राक्ष महोत्सव, जिसको देखने के लिए, दर्शन के लिए और रुद्राक्ष के लिए पूरे भारत भूमि से लोग यहाँ पहुंचते हैं।
एक और बात है, लेकिन हमने देखा कि तमाम लोग हम आते हैं तो आ, हमने मुख्यमंत्री भी जाते हैं, उनका भी यहाँ पर कहीं ना कहीं आना होता है। देश प्रदेश के लोग, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, छत्तीसगढ़ में आपके बहुत बड़ी फॉलोइंग है, ये सारे लोग भी कहीं ना कहीं आना चाहते हैं। बड़े चेहरों की भी बात करें तो
जी, सबका विचार तो आने का है। सभी मुख्यमंत्रियों को सूचना दी गई है, सभी मंत्रियों को सूचना दी गई है, सभी धार्मिक संतों को सूचना दी गई है, जिससे यहाँ पर सब आएं और कुबेरेश्वर बाबा की धरा पर पहुंचकर लाभ लें कथा का।
इतना बड़ा ये जो निर्माण कार्य चल रहा है भव्य रूप से, इसकी कब प्राण प्रतिष्ठा हो रही है उसका भी बड़ा इंतजार है सबको।
जी, हो सकता है इस वर्ष में हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी निर्माण हो जाए और निर्माण होकर भगवान उसमें विराजमान हो जाए, क्योंकि मंदिर एक नहीं है। मंदिर का क्रम कुबेर भंडारी का मंदिर है, राधा कृष्ण का मंदिर है, सीताराम सरकार का मंदिर है, bholenath जी का पार्वती जी के साथ मंदिर है, तो मंदिरों का निर्माण चालू है, तो जल्दी से जल्दी बाबा बैठेंगे।
ये जो सैलाब आता है श्रद्धालुओं का, उनके लिए प्रशासनिक व्यवस्थाएं किस तरह की है?
देखिए, प्रशासन ने अब की बार बहुत बढ़ चढ़कर व्यवस्था करी है। रोडों की भी व्यवस्था, रोड मैप तैयार करना, बड़े वाहनों को रोक देना और ऑटो का शुल्क निश्चित कर दिया। रेलवे स्टेशन से, बस स्टैंड से 20 रुपए 25 रुपए कुछ शुल्क निश्चित करा है। साथ में चिकित्सा व्यवस्था, जल व्यवस्था, ये सब प्रशासन कर रहा है।
जो लोग आ रहे हैं उनको अगर आप कुछ देना चाहें सलाह या इस तरह का मंत्र, ताकि व्यवस्थाएं बेहतर तरीके से बनी रहे।
मैं इतना जरूर कहूंगा आने वाले श्रोता भाई बहनों को जो कुबेरेश्वर धाम आ रहे हैं, अपना कोई कीमती सामान लेकर बाबा के धाम में ना आए और अपनी औषधि जो भी आप खाते हैं वो साथ में लेकर आएं और भगवान की भक्ति करें और किसी भी भीड़ वाले इलाके पर ना जाएं। भगवान की अविरल भक्ति में डूबें, कुबेरेश्वर धाम की धरा बहुत बड़ी धरा है, यहाँ पर भगवान का भजन कहीं पर भी बैठकर आप कर सकते हैं।
एक आखिरी वो है, हम चाहेंगे कि एक आशीर्वचन आप, आपके मुख से यहाँ से हमारे माध्यम से लोगों तक पहुंच जाए जो लोग ना आ पा रहे हैं।
जी, सभी शिव भक्तों को जो शिवरात्रि के पूजन कर रहे हैं या कुबेरेश्वर धाम की पवित्र धरा से रुद्राक्ष महोत्सव का कथा श्रवण कर रहे हैं, दर्शन कर रहे हैं, उन सभी को साधुवाद देता हूं। साथ में इतना जरूर कहूंगा, एक लोटा जल भगवान शंकर को अवश्य समर्पित करें और अपने जीवन को सार्थक बनाएं। हर हर महादेव।
हर हर महादेव। नमामि शमिशान निर्वाण रूपम विभुम व्यापकम ब्रह्मवेद स्वरूपम। तो भगवान शिव के ऐसे ही स्वरूप को अगर आप दर्शन करना चाहते हैं तो कुबेरेश्वर धाम में जरूर होते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है जो pandit pradeep mishra ji ने कही है कि एक जल लोटा भगवान शिव को जरूर अर्पित करें। ये सबसे सामान्य और साधारण सी विधि है जिसके द्वारा आप भगवान शिव का आशीर्वाद पा सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं अनुराग मालवीय और महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर हम आपको लेकर आए हैं कुबेरेश्वर धाम। सबसे पहले भगवान शिव के इस महत्वपूर्ण स्थल पे कहीं ना कहीं आपको दर्शन कराते हैं। श्रद्धालुओं का हम देखेंगे तो सैलाब यहाँ पर उमड़ा पड़ा हुआ है। कोई बेलपत्र चढ़ा रहा है तो कोई जल अर्पित कर रहा है तो कोई श्रीफल। सबसे पहले चारों तरफ का ये नजारा दिखाते हैं कुबेरेश्वर धाम का, जो भव्य निर्माण कार्य यहाँ पर चल रहा है। और शिवरात्रि के पर्व पर यहाँ पर जो रुद्राक्ष महोत्सव है वो शुरू हो चुका है। और जो सबसे मूल मंत्र है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, जो pandit pradeep mishra के मुख से सभी सुनते हैं, वो है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। और आप लोग कहाँ से आए हैं?
दिल्ली से।
दिल्ली से आए हैं।
हाँ जी।
तो भगवान को क्या जल अर्पित कर रहे हैं?
हाँ जी, शिव।
अच्छा, और पंडित जी से दर्शन हुए नहीं हुए अभी?
हाँ जी।
अभी नहीं हुए।
अभी नहीं हुए?
नहीं।
तो क्या लेकर आए, क्या चाह रहे हैं आप? इतनी दूर से आए हैं आप लोग?
मैं मध्य प्रदेश सागर से आया हूँ।
जी।
भगवान के दर्शन करने आए।
जी।
बड़े चमत्कार हो रहा है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम,
नमस्तुभ्यम,
शिवाय नमस्तुभ्यम,
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।
नमस्तुभ्यम।
कहाँ से आए हैं आप लोग?
हरिद्वार से।
हरिद्वार से आए हैं।
हाँ जी।
तो गंगा जल लेकर यहाँ आए हैं क्या?
नहीं, ये तो पानी है पीने का।
अच्छा, आप लोग लाए हैं?
हरिद्वार से।
अच्छा, दर्शन हो गए?
जी, अभी नहीं हुए जी।
अच्छा, किनके दर्शन के लिए आए हैं आप लोग?
पंडित मिश्रा जी के।
प्रदीप मिश्रा जी के। आप कहाँ से आए हैं?
अब मैं परभणी से आया हूँ, महाराष्ट्र से।
अच्छा।
हाँ, प्रदीप जी मिश्रा जी कल दर्शन हो गए उनके आज यहाँ पर दर्शन के लिए आए थे।
जी।
कल
जरूर करने हैं।
अच्छा।
जी।
समाज के कार्यालय कार, कार्यक्रम में आए थे।
जगा दिया प्रदीप मिश्रा ने, हाँ, संसार को जगा दिया, नहीं तो कोई नहीं जानता था पूजा करना।
सही बात है। और क्या जगह
क्या, क्या पूजा में क्या क्या करते हैं आप लोग?
पूजा में शिव जी को जल चढ़ाते हैं, बिलपत्र चढ़ाते हैं, पूजन अर्चन करते हैं, शिव जी की दिया करते हैं। बढ़िया।
हम नागौर से आए हैं।
ये मिसेस हमारे
जी।
जय राम जी की।
जल जल के
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम महाराष्ट्र परभनी से आए हुए, सभी को बहुत अच्छा लग रहा है, सबको गुण आ रहा है, जो मन, तमन्ना मन में करे वो पूरी हो रही है। अभी हम सब कंकर शंकर के यहाँ कंकर रखने को आए, हमारा नवस पूरा हो गया।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम एक लोटा जल साई समस्या का हल।
तो देखिए ये जो जागृति है ये आप देख सकते हैं, पूरे प्रदेश देश के श्रद्धालु यहाँ पर हैं। एक लोटा जल सारी समस्या का हल, ये जो मूल मंत्र है pandit pradeep mishra का श्री शिवाय नमस्तुभ्यम के साथ, उसका जो असर है देख सकते हैं आप कुबेरेश्वर धाम में। तो यहाँ पर तो वो रहते ही हैं, लेकिन पूरे देश में नजर आता है क्योंकि पूरे देश के श्रद्धालु यहाँ पर मौजूद
दिया है। अब हम लोगों के बीकानेर जिले से हैं।
जी देख रहे हैं, देश के हर कोने से लोग आए हैं।
हाँ, बहुत बढ़िया चार साल से हम देख रहे हैं।
ऐसा कोई नहीं है कि कोई कोने में नहीं यार। महादेव।
कल दर्शन हो गए हमारे महाराज।
शंकर भगवान की।
उनके वजह से देश में बहुत उन्नति हो रही, निरोगी काया हो रही है लोगों की।
तो ये जो श्रद्धा का भाव है, ये जो श्रद्धा की शक्ति है, वो यहाँ महसूस होती है। भगवान शिव का आशीर्वाद लेने पूरे देश और दुनिया के लोग यहाँ पर पहुँचते हैं और एक लोटा जल सारी समस्या का हल ये मानकर भगवान शिव को जल अर्पित करते हैं। कैमरामैन सनी के साथ अनुराग मालवी, I N twenty four seven, Kubereshwar Dham, Sehore.